नमस्कार आप देख रहे हैं दबंदे भारत का खाश शो मेरा भारत सोंचरया सोंचरया में आज बात पंजाब की पंजाब एक आकर्शन जगह है इसकी सुन्दरता हर पैटक को मंत्र मुक्त कर देती है इस राज्यों में घूमने के लिए कई जगह हैं सोंदर और जलिया बाला बाग जैसे प्रिसिद्ध आकर्शलों से लेकर शेहरों और राष्टी और ध्यानों तक ऐसी कई जगह हैं जहां आप गूमने का प्लान बना सकते हैं पंजाब राज्य को पांच नदियों की भूमी के रूप में भी जाना जाता है हर साल बड़ी संख्या में देश विदेश से पैटक यहां घूमने आते हैं इन पैटन इस्तलों के अलावा पंजाब अपने भोजन, संस्कृती और इतिहास के लिए भी जाना जाता है पहले बात अमरसर के अमरसर एक खूबसूरा शेहर है यह तीर तिस्तल स्वाण मंदिर के लिए मशूर है स्वाण मंदिर के लावा आप यहां जलिया बाला बाग, बागा बॉडर और कई प्राचीन मंदिर देख सकते हैं शेहर की स्थानिय दुकानों से सूट के कपड़े, जूती जैसे सामान की खरीदारी कर सकते हैं इसके साथ ही अमरसरी कुलचा, छोले, बटर चेके और लसी जैसे विंजनों का आनद ले सकते हैं अगर आप पंजाब की असली सुन्धरता का अनवब करना चाते हैं, तो लोधिहाना जरूर जाएं यहां आप लोगों की जीवनशैली में साध्या का अनवब करने के साथ साथ प्रकर्ती की खुबसूरती का भी अनवब कर सकते हैं यह एक खुबसूरत शहर भी है चंदिगण चंदिगण में कई ऐसी जगए हैं जो परेटकों को अपनी ओर आकरशित करती हैं प्रकरती से लेकर कला और संस्कृति तक, नाइट लैप से लेकर खरीदारी तक ये जगए आपको पहतरीन अन्वव प्रदान करेंगे आप यहां आदुनिक्ता के साथ पारंपरिक पंजाबी संस्कृति का अन्वव कर सकेंगे जालंदर जालंदर पंजाब के प्रमुक शहरों में से एक हैं बटिंडा कई अतिहासिक और धार्विक इस्तलों के लिए जाना जाता है वीड़बार से दूर बटिंडा एक ऐसा शहर है जहां घूमने के लिए कई दिल्चस्प जगाए है पठान कोट पठान कोट पंजाब के सबसे बड़े राज्यों में से एक है यहां घूमने के लिए कई जगा है इसमें मुक्तेश्वर मंदिर आशापूर्णी और प्राचीन काली माता का मंदिर आदी शामिल है इसके लावा आप यहां रंजीत सागरबान और नूर पुर के लाभी देख सकते हैं अगर आपको भी यह वीडियो पसंद आई हो तो अस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नमस्कार कि अजयर को बड़र आपको पुर के लावारे चैनल को चैनल को सब्सक्राइब कीजिए